कर्म प्रधान विश्व रच राखा, जो जस करई सो तस फल चाखा। प्यारे बच्चों सुप्रभात। आज हम संधि पर चर्चा करेंगे, जिसको इंग्लिश में जॉइनिंग कहते हैं। और संधि शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है समझौता या मेल। वर्ण संधानाम संधि। मैं ओम प्रकाश गोस्वामी, केंद्रीय विद्यालय मुजफ्फरनगर। तो चलते हैं संधि की तरफ। सबसे पहले संधि कैसे कहते हैं, संधि की परिभाषा। वर्ण संधानाम संधि अर्थात वर्णों के मेल से उत्पन्न होने वाले विकार या परिवर्तन को संधि कहते हैं। दो या दो से अधिक वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं। अब परिवर्तन किस प्रकार से होता है देखते हैं। जैसे रमा प्लस ईश को मिलाएंगे तो क्या बनेगा, रमेश। अब यहाँ पर रमा के माँ में जो आ है और ईश का ई, आ और ई के बीच संधि हो रही है और परिवर्तन क्या हुआ, आ और ई मिलकर के बन गया ए। और इस तरह से रमा प्लस ईश को बनाएंगे तो क्या बन जाएगा, रमेश शब्द बनेगा। रमेश यानी विष्णु भगवान। रमा प्लस ईश, रमा यानी लक्ष्मी और लक्ष्मी के ईश यानी स्वामी अर्थात विष्णु भगवान। और यहाँ पर समास हो जाएगा बहुव्रीहि समास रमेश में। सत प्लस जन को मिलाएंगे तो बनेगा, शब्द बनेगा सज्जन। यानी जो ता है, सत का जो ता है वो किस में बदल गया, ज में बदल गया। और इस तरह से त और ज मिलकर के आधा जा और पूरा जा यानी सज्जन। यहाँ पर व्यंजन संधि हुई तो क्या परिवर्तन हुआ, ता की जगह पर ज हो गया। नमः प्लस ते, नमस्ते शब्द बना, इसमें विसर्ग की जगह पर क्या हो गया, स हो गया। महेश, महा प्लस ईश, यहाँ पर आ और ई में संयोग हो रहा है, मे, मेल हो रहा है, तो आ और ई मिलकर के क्या हो गया, ए हो गया। और शब्द बना महा प्लस ईश को मिला करके महेश। महेश यानी महादेव, भगवान शिव। तो जब दो या दो से अधिक वर्णों में मेल होता है और मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उस परिवर्तन को क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। वर्ण संधानाम संधि। अब बात करते हैं बच्चों संधि के प्रकार। संधि मुख्यतः तीन प्रकार की होती हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। जब स्वर और स्वर में मेल होता है, जब दो स्वरों में मेल होता है तो वहां पर स्वर संधि होती है। जैसे महोदय, महा प्लस उदय। अब इसमें महा के हा में आ है, आ स्वर है, और उदय का जो पहला अक्षर है उ, वह भी स्वर है। तो यहाँ पर जो संधि हो रही है वो आ और उ में हो रही है और दोनों मिलकर के क्या बना, आ और उ मिलकर के क्या बन गया, ओ बन गया। तो यहाँ पर स्वर संधि का उदाहरण हुआ है। व्यंजन संधि, व्यंजन संधि में व्यंजन प्लस स्वर या व्यंजन के बीच संधि होती है और जब वो मिलते हैं तो कोई व्यंजन या स्वरयुक्त व्यंजन का निर्माण होता है। जैसे जगदीश, जगत प्लस ईश। अब जगत यानी संसार के, ईश यानी स्वामी यानी परमात्मा भगवान। तो यहाँ पर त के स्थान पर क्या हो गया? द हो गया, और द के साथ ई स्वर मिलेगा, इसका ई मिलेगा तो क्या बन गया? दी। तो यहाँ पर जब जगत और ईश को मिलाएंगे तो क्या बना? जगदीश। यह व्यंजन संधि का उदाहरण है। विसर्ग संधि में क्या होता है बच्चों? विसर्ग प्लस स्वर या व्यंजन के बीच संयोग होता है, और जब दोनों के बीच संयोग होता है तो विसर्ग या तो किसी व्यंजन में या स्वरयुक्त व्यंजन में बदल जाता है। जैसे मनोबल, मनः प्लस बल, मनः प्लस बल। अब यहाँ पर विसर्ग के स्थान पर क्या हो गया? ओ हो गया। ये स्वर संधि का नियम है कि विसर्ग के बाद यदि इस तरह की सिचुएशन स्थिति होगी तो विसर्ग ओ में बदल जाएगा। तो यहाँ पर विसर्ग ओ में बदल गया और मनः प्लस बल को मिलाएंगे तो क्या शब्द बनेगा? मनोबल शब्द बनेगा। आगे चलते हैं बच्चों, स्वर संधि के प्रकार। स्वर संधि पांच प्रकार की होती है, दीर्घ संधि, गुण संधि, यण संधि, vridhisandhi और ayadisandhi। दीर्घ संधि, अकह सवर्णे दीर्घः, यानी जब समान स्वरों में मेल होता है तो वह मिलकर के दोनों के स्थान पर क्या हो जाता है? दीर्घ यानी बड़ा हो जाता है, कोई बड़ा स्वर हो जाता है। जैसे अ प्लस अ को मिलाएंगे तो बड़ा आ, अ प्लस आ को मिलाएंगे तो तब भी बड़ा आ होगा। तो इस तरह से जब समान स्वरों में, जब समान स्वरों में अ प्लस अ, ई प्लस ई, उ प्लस उ, री प्लस री, जब समान स्वरों में संधि होती है तो उनके स्थान पर दीर्घ यानी बड़ा हो जाता है। जैसे रत्नाकर, रत्न प्लस आकर, रत्नाकर समुद्र को कहते हैं, रत्न प्लस आकर, तो रत्न के अ में और आकर का आ और आ मिलकर के क्या हो गया? आ हो गया। तो रत्न प्लस आकर को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? रत्नाकर, दीर्घ संधि। गुण संधि में क्या होता है बच्चों? अ या आ प्लस ई या ई का जब मेल होता है तो आ और ई के स्थान पर ए हो जाता है। अ या आ प्लस उ या उ में मेल होता है तो आ और उ मिलकर के ओ हो जाता है। अ या आ प्लस री में जब मेल होता है तो आ और री के स्थान पर अर हो जाता है गुण संधि के अंतर्गत। जैसे महोदय, महा प्लस उदय। अब इसमें जो संधि हो रही है वो महा का आ और उदय का उ, आ और उ मिलकर के क्या हो जाएगा? ओ हो जाएगा। तो ये गुण संधि हुई इसमें, गुण स्वर संधि। अगली है यण संधि। इसका सूत्र है बच्चों यको यणची। यको यणची यानी एक, एक अर्थात ई उ री ली के बाद कोई असमान स्वर आए, असमान यानी कोई दूसरा स्वर, ई के बाद ई नहीं होगा कोई और स्वर होगा, उ के बाद उ नहीं होगा कोई और स्वर होगा, तब क्या होगा? ई के स्थान पर य, उ के स्थान पर व, री के स्थान पर र और री के स्थान पर ल हो जाता है। जैसे प्रत्येक, इसका संधि विच्छेद होगा प्रति प्लस एक। अब प्रति के ता में ई है और इधर एक का जो ए है वो डिफरेंट स्वर है, ई नहीं है, ई से अलग है, डिफरेंट स्वर है, ए है, तो ई के स्थान पर क्या हो गया? यह हो गया, और यह में जब ए की मात्रा मिलाएंगे तो ए हो जाएगा, और प्रति प्लस एक को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? प्रत्येक शब्द बनेगा।
vridhisandhi, इसका सूत्र है वृद्धि रेच, वृद्धि रेच यानी अ या आ प्लस ए या ए को मिलकर के क्या हो जाता है, ए हो जाता है। अ या आ प्लस ओ या औ मिलकर के दोनों के स्थान पर अ हो जाता है। यानी इसकी पहचान है बच्चों, vridhisandhi की पहचान है कि जब किसी शब्द में ऊपर दो मात्राएं हैं, जैसे एकैक, सदैव, जब ऊपर दो मात्रा आ रही हैं शब्द के बीच में, ऊपर दो मात्रा आ रही हैं, दो चोटी यदि आ रही हैं किसी शब्द में ऊपर, तो वहां पर vridhisandhi होती है। जैसे एकैक, इसका संधि विच्छेद होगा एक प्लस एक, यानी यहाँ पर एक के का में जो आ है और एक का ए, आ और ए के बीच संधि हो रही है और दोनों के स्थान पर क्या हो गया, आ और ए के स्थान पर ए हो गया, तो एक और एक को मिलाएंगे तो क्या बनेगा, एक, एकैक। अगली स्वर संधि है ayadisandhi। इसका सूत्र है एचो अयवा यावह, अर्थात एच यानी ए आई ओ औ के बाद कोई असमान स्वर आए, असमान यानी डिफरेंट स्वर आए, तो ए के स्थान पर अय, ए के स्थान पर आय, ओ के स्थान पर अब और औ के स्थान पर आव हो जाता है। जैसे नयन, नयन शब्द का संधि विच्छेद करेंगे बच्चों तो होगा ने प्लस अन। अब ने, ने में क्या है, ना में ए है, इधर अन का आ है, तो ए और अ मिलकर के क्या हो गया, अय हो गया, यानी ए के स्थान पर अय हो गया, और जो अन का आ है वो या में मिल जाएगा तो या पूरा हो जाएगा, और इस तरह से जब ने प्लस अन को मिलाएंगे तो शब्द बनेगा नयन, नयन यानी नेत्र। तो ये स्वर संधि के पांच प्रकार थे, dirgh sandhi, गुण संधि, yansandhi, vridhisandhi और ayadisandhi। अब विस्तार से dirgh sandhi की बात करते हैं बच्चों। दीर्घ मीन्स बड़ा, अर्थात अकह सवर्णे दीर्घ, अर्थात जब अ इ उ री के बाद कोई समान स्वर आता है तब दोनों को मिलाकर के दीर्घ यानी बड़ा हो जाता है। अ इ उ री प्लस समान स्वर बराबर दीर्घ स्वर, दीर्घ यानी बड़ा स्वर। जैसे अ के स्थान पर आ, ई के स्थान पर बड़ी ई, उ के स्थान पर बड़ा उ, री के स्थान पर बड़ी री। ये आप देख सकते हैं अ प्लस अ बराबर बड़ा आ, ई प्लस ई बराबर बड़ी ई और उ प्लस उ बराबर बड़ा उ। इसमें किसी तरह से हो सकता है, छोटा बड़ा हो सकता है, दोनों बड़े बड़े हो सकते हैं, एक छोटा एक बड़ा हो सकता है, लेकिन दोनों को मिलाकर के क्या हो जाएगा, उनके स्थान पर दीर्घ यानी बड़ा हो जाएगा। जैसे हिमालय, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो होगा हिम प्लस आलय, विद्यालय विद्या प्लस आलय, हिमांक हिम प्लस अंक, यानी वह अंक जिस पर जो पानी बर्फ बन जाता है, हिम बन जाता है, हिम यानी बर्फ, उसे हिमांक कहते हैं। गलनांक, गलन प्लस अंक, यानी जिस अंक पर, जिस बिंदु पर जो बर्फ है पानी बनने लगती है, पिघलने लगती है, उसको कहते हैं गलनांक। तो अब इसमें इनमें क्या हो रहा था? और आ के बीच मेल हो रहा था और दोनों मिलाकर के क्या हो गया? दीर्घ यानी बड़ा हो गया। तो यहाँ पर दीर्घ संधि है। अब ई का एग्जाम्पल देखिए बच्चों, कपीस, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो होगा कपि प्लस ईस, रविंद्र, रवि प्लस इंद्र, नदीस, नदी प्लस ईस। इनमें ई और ई के बीच संधि हो रही है और दोनों ई मिलकर के क्या हो गया? बड़ा ई हो जाता है। जैसे रविंद्र, रवि प्लस इंद्र, इसमें वह में ई है और इंद्र का ई है, दोनों छोटे छोटे हैं, छोटा ई है, लेकिन दोनों मिलकर के क्या हो जाएगा? बड़ा ई। तो मिलाएंगे रवि और इंद्र को मिला करके बनाएंगे तो क्या बनेगा? रविंद्र। अब ऊ का उदाहरण देखिए बच्चों, भानुदय। भानुदय का संधि विच्छेद करेंगे तो होगा भानु प्लस उदय, और भानु के नाम है जो छोटा उ है और उदय का छोटा उ, दोनों उ मिलकर के क्या हो गया? बड़ा उ, और मिलाएंगे तो क्या बनेगा? भानुदय। वैसे ही भूपर, भूपर मीन्स पृथ्वी के ऊपर, भू प्लस ऊपर, भूर्ध्व, भू प्लस ऊर्ध्व। भूर्ध्व का मतलब होता है पहाड़, यानी भूमि का ऊंचा उठा हुआ भाग, यानी पहाड़, पर्वत। तो ये ऊ के एग्जाम्पल थे। पितृण, अब इसमें बच्चे कंप्यूटर से प्रिंटिंग में थोड़ा सा ठीक नहीं हुआ है। पितृण, अब तामे ये आपको जो री दिख रहा है ये छोटा री है, लेकिन इसमें क्या है, एक और इसी तरह का चूल्हा सा बनेगा तो वो बड़ा री हो जाएगा और वही शुद्ध शब्द होगा। पितृण में बड़ा री होता है, तो तामे ये जो री दिख रहा है ये छोटा है, लेकिन इसमें इसी तरह का चूल्हा एक और बनेगा तो वो क्या बन जाएगा? पितृण, शुद्ध शब्द होगा। और इसका विच्छेद होगा, संधि विच्छेद होगा पितृ प्लस ऋण, पितृ प्लस ऋण। अब इसमें पितृ के ता में री है और इधर ऋण में री है, तो री और री मिलकर के क्या हो जाएगा? बड़ा री हो जाएगा। और बड़े री में क्या होता है, जो इसमें ऋण के री में जो देख रहे हैं आप एक चूल्हा सा इधर, तो उसमें बड़ी री में दो चूल्हे से होते हैं और मिलाएंगे तो पितृ और ऋण को मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा? पितृण। ऐसे ही मातृण, मातृ प्लस ऋण, री और री मिलकर के बड़ा री। तो इस तरह से यहाँ पर ये आप दीर्घ संधि देख सकते हैं। ये हमने कई सारे एग्जाम्पल डिस्कस किए। अगला जो अगली जो संधि है वो है गुण संधि। यह भी स्वर संधि का ही प्रकार है। गुण संधि में क्या होता है बच्चों, आ या आ के बाद यदि ई और ई आती है तो दोनों के स्थान पर ए हो जाता है। आ या आ के बाद उ या उ आता है तो दोनों के स्थान पर ओ हो जाता है। आ या आ के बाद री आती है तो आ और आ प्लस री मिलकर के अर हो जाता है। जैसे महेश, महेश, महेश का संधि विच्छेद करेंगे तो महा प्लस ईश। अब महा के हा में क्या है? आ है, इधर ईश का ई, तो आ और ई के बीच संधि हो रही है और आ और ई मिलकर के क्या बन गया? ए बन गया। परिवर्तन क्या हुआ? ए। तो महा और ईश को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? महेश यानी महादेव। रमेश रमा प्लस ईश, सुरेश सुर प्लस ईश, सुरेश यानी इंद्र भगवान, सुर प्लस ईश को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? सुरेश। गणेश, गण प्लस ईश, गण यानी देवता और ईश यानी स्वामी, देवताओं के स्वामी यानी गणेश।
तो यहाँ पर गण के ड़ा में आ है, इधर ईस का ई और ई मिलकर के क्या हुआ? परिवर्तन ए हुआ, और गण गण और ईस को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? गणेश, भगवान गणेश। नरोत्तम, अब और ऊ का एग्जाम्पल देखिए बच्चों, नरोत्तम, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो होगा नर प्लस उत्तम, और यहाँ पर संधि हो रही है नर के रा में जो आ है और उत्तम का उ, आ और उ को मिलाएंगे तो क्या परिवर्तन होगा? ओ, और इस तरह से नर और उत्तम को मिलाएंगे तो क्या संधि होगी? नरोत्तम, गुण संधि। महोदय, महा प्लस उदय। भाग्योदय, भाग्य प्लस उदय, आ और उ मिलकर के ओ हो गया। ऐसे ही सर्वोदय, सर्वोदय का संधि विच्छेद होगा सर्व प्लस उदय। महर्षि, अब आ और री का एग्जाम्पल देखिए बच्चों, महर्षि शब्द का यदि संधि विच्छेद करेंगे तो होगा महा प्लस ऋषि। अब यहाँ पर महा के हा में जो आ है और ऋषि का री, आ और री के बीच संधि हो रही है, और आ और री मिलकर के क्या परिवर्तन होगा? अर, अर हो जाएगा। अब महा और ऋषि को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा? महर्षि बन जाएगा। जो अर है, महा के हा में से आ निक, आ निकल गया तो हा कैसा रह गया? हलंत हो गया, बिना स्वर का हो गया। तो अर का जो आ है वो हा में मिल जाएगा तो ह पूरा हो जाएगा, मह, मह हो गया। और जो रा है उसमें के लिए कोई स्वर नहीं है तो रा ऊपर चला जाएगा, और इधर ऋषि का सी, तो महर्षि शब्द बनेगा। राजर्षि का संधि विच्छेद होगा राजा प्लस ऋषि। तो ये गुण संधि के उदाहरण थे बच्चों। और इस प्रकार से आज हमने संधि किसे कहते हैं? वर्ण संधानाम संधि, यानी दो या दो से अधिक वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। संधि तीन प्रकार की होती हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि पांच प्रकार की होती है, दीर्घ संधि, गुण संधि, यण संधि, vridhisandhi और ayadisandhi। और आज हमने स्वर संधि के दो भेद डिस्कस किए, दीर्घ संधि और गुण संधि। कोशिश करने वालों की लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। जय हिंद, वंदे मातरम। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद।